कि अंइब उसको तो आप मिला दिये लेकिन इसमें क्या है ऎakा। इसको क्या करेंगे मिलाना ह। पहली व्यविश्टी मिलाजेने अब राई जोबियम कल्चर मिला राईजोबियम को उतने मात्रा में डालेंगे की का मात्रा में डालेंगे भी ये डुगने मात्रा में डालते हैं यहां मतलब 30 किलो 8 ग्राम क्योंकि यह बड़ी डाना है चना का अब क्या करेंगे भी यह यह सब चीज मिलाने की बाद देदी एला इला घर की अंदर छायदार जगह हमां यह कितने घंटा के लिए रखेंगे भईया चायदार इस्थान में यह मतलब 6 गंटा के लाइगा है क्यों रखेंगे भईया यह यह बड़ी जैने चिपकी से तक कुछ दीर तक मतलब चिपकी रहत है तो जो भी बिमारी रहत है तो यह मतलब 20 चे भी दूर है जाते हैं इखले इस है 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 बीज उप्चार करके तो आप चायदार इस्थान में रखी दिये भी याद इससे आपको क्या फायदा है कि एमादीदी बीज उप्चार करने से हां मतलब जो भी दवेस्टीन है ना वो जमीन के नीचे कुछ भी बीमारी आते या तो डीमक आते उखर रोग ठाम करते जो राई जो भी हम कल्चर है ना वा बड़ी है जमीन ला नमी रख थे और फिर बड़ी हा बढ़ोहार के काम कर करते हैं मतलब यूरिया के पूरे काम करते हैं और जो भी बीमारी आते हैं ओगरा बीमारी जैसे अपन के खेतन में उखर जा थे पौधा अच्छी पौधा उखर वा काम करते बड़ी हर्सास तरक थे पौधार उत्पादान अच्छी आ होती है